Hello everyone, versatile nature channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी कि मेरे पास कौन-कौन से Ixora_Plant हैं, कौन-कौन से कलर में हैं और मैं इनकी देखभाल कैसे करती हूँ और कौन से इसके लिए Gardening_tips आपको ध्यान रखने चाहिए Ixora_Plant के लिए। तो चलिए देखते हैं Ixora_Plant. ये आप देख सकते हैं मिनी Ixora_Plant है और ये काफ़ी छोटी-छोटी इसकी पत्तियां होती हैं और फूल भी जो होते हैं बहुत ही छोटे-छोटे आते हैं। इसमें 100-200 के बंच में फ्लावरिंग होती है Ixora_Plant में। ये आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर कलर है इसका और बहुत सारे बंच एक साथ आ रहे हैं। पिच कलर का फ्लावर है ये, बहुत ही प्यारा लगता है। इसकी बहुत सारी बर्ड्स एक साथ आती है और फिर एक साथ खिलते हैं सारे फूल, बहुत अच्छे लगते हैं। कुछ बर्ड्स जो होती है वो बाद में खिलती है और ये आप देख सकते हैं बीच बीच में कुछ कुछ बर्ड्स हैं जो बाद में खिलेगी। और इसकी पत्तियां जो होती है वो बहुत ही छोटी छोटी होती है क्योंकि ये मिनी Ixora है। Ixora में बहुत सारी variety आती है, बहुत सारे कलर्स आते हैं। ये मैं वही बता रही हूँ आपको जो मेरे गार्डन में है। और ये बहुत ही सुंदर फ्लावर होते हैं, ये बहुत ही हेल्दी फ्लावरिंग करते हैं ये पेड़ पौधे और बहुत ही छोटे होते हैं मिनी जो Ixora है वो, और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। इनकी रीपॉटिंग और कटिंग एक साथ नहीं करनी चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। Ixora के बारे में और कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि बारिश के टाइम में इसके अंदर कटिंग अपन कर सकते हैं, हम लोग कटिंग कर सकते हैं, इसको बॉल शेप दे सकते हैं, इसको शेप करने के लिए इसकी पिंचिंग कर सकते हैं और इसकी कटिंग कर सकते हैं। और इसकी जो कटिंग करने के बाद इसकी अगर फ्लावरिंग अगर आपको बढ़ानी है कि ज़्यादा फ्लावर आए इसमें, तो पोटाश यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए। 1 लीटर पानी में आधा चम्मच आप पोटाश मिला के इसमें डाल दीजिए, बहुत सारी फ्लावरिंग करेगा ये। और अगर इसकी लंबाई रोकनी है आपको तो लंबाई रोक कर और इसको बुशी कर सकते हैं आप कटिंग के थ्रू, प्रूनिंग के थ्रू। और इसमें चाय पत्ती या चाय पत्ती का जो पानी होता है वो मिला सकते हैं इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए। इसकी जो सॉइल होती है उसमें डाल सकते हैं। इसकी सॉइल जो होती है वो एसिडिक बनानी पड़ती है, इसलिए इसमें कॉफ़ी पाउडर या चाय पत्ती का पानी या चाय पत्ती आप डायरेक्ट भी एक एक चम्मच मिला सकते हैं इसको अच्छा ग्रो करने के लिए।
इसमें जो बीज बनने का प्रोसेस होता है वो फ्रूट्स बनते हैं। ये फूल बनने के बाद इनके फ्रूट्स बनते हैं जो कि ब्राउन कलर के हो जाते हैं और उसी में बीज होते हैं। उनको हम बारिश में लगा सकते हैं। ये जो प्लांट्स होते हैं Ixora_Plant, ये विंटर में डॉर्मेंसी में चला जाता है, इसलिए इसका विंटर में ध्यान रखना चाहिए। ये आप देख सकते हैं रेड Ixora, और ये जो है वो, वो बिग Ixora है, बड़ा वाला है, ये मिनी नहीं है और इसकी हाइट भी अच्छी है। और इसे मैंने अभी कट नहीं किया है क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही थी, तो मैंने अभी इसे कट नहीं किया था। और सीज़न भी इसका विंटर का हो गया है तो इसको कट नहीं किया है। काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करा है, कम से कम 100 से 200 फ्लावर जो है वो एक बंच में खिलते हैं और काफ़ी सुंदर लगते हैं। विंटर में डोरमेंसी में चला जाता है, इसलिए इसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए और इसे ज़्यादा तेज़ सर्दी में बाहर नहीं रखना चाहिए। इसे पंद्रह बीस दिन तक इसमें एक बार में फ्लावर लगे रहते हैं। अगर एक बार में फ्लावरिंग होती है तो पंद्रह से बीस दिन तक इसमें फ्लावर लगे रहते हैं। इसे ज़्यादा तेज़ धूप भी पसंद नहीं होती है, तो फोर टू फाइव आवर्स, चार से पाँच घंटे की धूप इसके लिए काफ़ी होती है। मॉर्निंग की जो धूप होती है वो इसके लिए काफ़ी होती है और ये बहुत अच्छा ग्रो कर पाता है। ये एक परमानेंट प्लांट है, आप इसे अपने गार्डन में परमानेंटली ऐड कर सकते हैं। और इसकी जो मिट्टी है उसका ये ध्यान रखना चाहिए कि उसकी मिट्टी कभी भी ड्राई नहीं होनी चाहिए। जिस गमले में लगा है उसकी मिट्टी कभी ड्राई नहीं होनी चाहिए और हमेशा जो है उसमें नमी रहनी चाहिए और मॉर्निंग में इसमें पानी देते रहना चाहिए और ज़्यादा ओवर वाटरिंग भी नहीं होनी चाहिए, ये भी इसका ध्यान रखना चाहिए। हर महीने सीज़न के अकॉर्डिंग इसमें खाद डालते रहना चाहिए। ये आप देख सकते हैं, एक तो रेड Ixora है और ये एक बड़ा Ixora है और ये पिच कलर में है और ये बड़ा Ixora है और काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर गया है कर गया है और अच्छे फ्लावर्स खिल रहे हैं इसमें भी, ये आप देख सकते हैं। इनमें से किसी की भी मैंने अभी तक कटिंग नहीं की है क्योंकि अब इनका जो कटिंग का टाइम है वो नहीं है, इसलिए इसको कट नहीं किया है। अभी फ्लावरिंग पर है ये, तो फ्लावर कर रहा है, बहुत अच्छे फ्लावर दे रहा है। इसमें खाद का यही ध्यान रखिए कि सीज़न के अकॉर्डिंग खाद देते रहिए और सीवीड एक्सट्रैक्ट भी दे सकते हैं। और कटिंग के बाद इसके अंदर नई कलियां आती तो आप कटिंग भी कर सकते हैं, लेकिन अभी नहीं करनी है क्योंकि विंटर में इसकी कटिंग नहीं कर सकते।
ये आपको ध्यान रखना चाहिए। और ये Ixora आप देख सकते हैं, अभी इसकी कुछ बर्ड्स खिलनी बाकी हैं, कुछ बर्ड्स अब खिलेगी। और ये एक साथ बंच में फ्लावरिंग करता है तो बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। इसके लिए चार पाँच घंटे की धूप काफ़ी होती है। मई जून की जो तेज़ धूप होती है उसमें उससे इसको बचाना चाहिए। शेड में रख सकते हैं आप इसको। और दिन की अगर तेज़ धूप इसके ऊपर पड़ जाएगी, बारह बजे बाद वाली धूप, तो इससे ये फूल और पत्तियां जो होती है वो जलना शुरू हो जाते हैं। ये आप देख सकते हैं येलो कलर का फ्लावर भी है मेरे पास, और ये भी Ixora है, येलो Ixora, और ये भी बिग Ixora ही है। इसकी भी फ्लावरिंग अब स्टार्ट हो रही है, छोटी छोटी बर्ड्स आ रही है अभी इसमें। और इसमें जो Ixora के अंदर खाद का जो आपको ध्यान रखना होगा वो ये है कि खाद अच्छी देनी है, हर महीने खाद देनी है। वेल ड्रेन्ड इसकी सॉइल होनी चाहिए। एक पार्ट आपको इसमें लेना है सॉइल, एक पार्ट लेना है फर्टिलाइज़र। फर्टिलाइज़र में आप सर्दियों में, विंटर सीज़न में आप काउडंग ले सकते हैं, गाय का गोबर, और गर्मियों में आप वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं। इस तरीके से आपको मौसम के अकॉर्डिंग ध्यान रखना है। और कोकोपिट और रिवर सैंड जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं इसमें। नीम खली या सरसों खली या दोनों भी मिला सकते हैं। इसकी जो सॉइल है उसको थोड़ा रिच बनाना पड़ता है ताकि इसको बार बार देखने की ज़रूरत नहीं पड़े और एक बार में ही सॉइल इसकी अच्छी बन जाए, इसलिए नीम खली सरसों खली भी आप मिक्स कर सकते हैं। इसमें फंगी साइड भी यूज़ कर सकते हैं आप, साफ का फंगी साइड ले सकते हैं, ट्राइकोडर्मा फंगी फंगी साइड ले सकते हैं। मिट्टी में आधा चम्मच या तो आप पाउडर फॉर्म में मिक्स कर दीजिए फंगी साइड को, या फिर आप पानी में मिलाकर भी मिक्स कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसकी जो मिट्टी है वो वेल ड्रेन्ड रहनी चाहिए और अच्छी रहनी चाहिए। और इसमें वाटर का भी ध्यान रखना चाहिए आपको, जो ड्रेनेज सिस्टम है वो सही रखना चाहिए ताकि पानी में ज़्यादा जो जड़ें हैं वो पानी में ना रहें ज़्यादा, तो उसका भी ध्यान रखना चाहिए। अगर इसकी पत्तियां जो है वो पीली पड़ने लगे तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसकी सॉइल एल्कलाइन हो जाने की वजह से ये प्रॉब्लम होती है। Ixora की जो सॉइल होती है वो आपको एसिडिक रखनी पड़ती है, एसिडिक बनानी पड़ती है, और एसिडिक बनाने के लिए आपको इसका विशेष ध्यान रखना होता है। आप इसमें फिटकरी पाउडर आधा चम्मच अगर डाल देते हैं तो उससे सॉइल थोड़ी एसिडिक हो जाएगी और पत्ते जो होंगे वो पीले नहीं पड़ेंगे। आप इसमें खाद अच्छी देते रहिए और गर्मी में वर्मी कंपोस्ट और सर्दियों में गोबर खाद देते रहिए। इसको फुल सन में आपको नहीं रखना है। अगर मई और जून का जो मौसम है उसके अंदर आप इसको शेड में रख सकते हैं, नेट में रख सकते हैं। और मिट्टी जो है वो थोड़ी मॉइस्ट रखें, नम रखें, ओवर वाटरिंग ना करें। ये इन चीज़ों का आपको इसके अंदर ध्यान रखना है। तो अगर आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो ऐसे ही बंच आपके भी फ्लावर में, आपके भी प्लांट में खिलेंगे और ऐसे ही फ्लावर खिलेंगे। बस इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा Ixora पूरा बंच खिल रहा है।
और बहुत अच्छा Ixora खिल रहा है। और इसमें मेरे पास ये चार कलर हैं, एक तो रेड कलर में है और एक येलो में है और एक पीच कलर में है और एक मिनी Ixora है। तो इस तरीके से मेरे पास तीन Ixora है, चार Ixora है। और ये जब फ्लावरिंग पे आ जाता है तब सौ दो सौ फ्लावर्स एक साथ आते हैं और ये काफ़ी सुंदर लगता है और ये गार्डन में आपके गार्डन की शोभा बढ़ाता है। और फ्लावरिंग के लिए बहुत ही अच्छा है ऑप्शन ये। और अगर एक बार ये खिल जाए सारे फ्लावर्स तो ये कम से कम पंद्रह बीस दिन और उससे ज़्यादा भी रहते हैं। ये डिपेंड करता है कि फ्लावर कैसे मतलब मिट्टी कैसी है और किस जगह पे रह रहे हैं, ज़्यादा धूप तो नहीं है, इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो फ्लावरिंग काफ़ी अच्छी होती है। बारिश में आपको ये ध्यान रखना है कि वो वाटरिंग नहीं करनी है। बस आप इन्हीं चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो इस तरीके से बंच खिल जाएंगे Ixora के। ज़्यादा फ्लावरिंग लेने के लिए आप फिटकरी भी डाल सकते हैं, पोटाश यूज़ कर सकते हैं, सीड एक्सट्रैक्ट जो होता है सीविड एक्सट्रैक्ट, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और खाद इसकी अच्छी बनाएं, वेल ड्रेन्ड सॉइल बनाएं, यही इसके लिए ध्यान रखना है। तो ये सारे फ्लावर्स आप देख सकते हैं कितने सारे फ्लावर्स खिल चुके हैं। अभी आप अभी आप ये देख सकते हैं कि ये जो प्लांट है ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। अभी पूरा ब्लूम पर है, सारे फ्लावर्स अभी अच्छे से खिल रहे हैं। आप देख सकते हैं ये एक जो फ्लावर है इसमें बहुत सारे छोटे छोटे मिनी फ्लावर्स खिल रहे हैं, बहुत सारी बर्ड्स भी आ रही है। और ये बहुत अच्छे फ्लावर होते हैं, ये बहुत दिन तक खिले हुए रहते हैं और हमारे जो गार्डन है उसको हरा भरा रखते हैं। और अगर एक प्लांट में बहुत सारे इस तरीके के बंच आ जाए तो फिर तो कहना ही क्या, इतने सुंदर लगते हैं। इसका बहुत अच्छा इसका कलर होता है, आप देख सकते हैं। ये इजी ग्रोइंग प्लांट है, इजीली ये ग्रो हो जाता है। इस इसके लिए ज़्यादा कोई वो मेहनत की ज़रूरत नहीं होती है, ये इजी ग्रोइंग प्लांट है। बस आपको सॉइल का ध्यान रखना है, वो तो सारे ही प्लांट्स में रखना पड़ता है। और धूप और छाया का ध्यान रखना होता है, क्योंकि ज़्यादा तेज़ धूप में बारह बजे बाद वाली धूप में अगर इसको रख देते हैं तो ये सूखना शुरू हो जाता है, इसकी पत्तियां मुरझानी शुरू हो जाती है और फ्लावरिंग नहीं करता है। और ये जो बर्ड्स आप देख रहे हैं इतनी अच्छी नहीं खिलती है, इतने अच्छे फ्लावर्स नहीं खिलते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि इसको तेज़ धूप में नहीं, सज़ा नहीं देनी है और इसे बचा के रखना है तेज़ धूप से। तीन चार घंटे की मॉर्निंग की जो धूप होती है वो आप दे दीजिए, वो इसके लिए काफ़ी होती है। और इतने में ही ये आपको बहुत अच्छी फ्लावरिंग करके देगा।
और मेरे पास ये जो सारे कलर, ये बहुत ही अच्छे कलर हैं। पिच कलर भी अपने आप में बहुत अच्छा होता है, रेड कलर भी काफ़ी अच्छा है। जो मिनी Ixora है वो भी काफ़ी सुंदर है, उसमें भी अभी बहुत सारे जो बर्ड्स हैं वो आ रही है और बहुत सारे फ्लावर्स खिल रहे हैं। तो अब ये कम से कम पंद्रह से बीस दिन तक मेरे गार्डन की शोभा बढ़ाएगा और मेरे गार्डन को और सुंदर बनाएगा। आप भी अगर ऐसा जो Ixora है उसको लगाना चाहते हैं तो अभी इसका मौसम नहीं है अक्टूबर में, फरवरी में आप इसको लगा सकते हैं, अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अक्टूबर में ये अभी सर्दी सर्दियाँ जैसे स्टार्ट होती है तो ये जो प्लांट्स होते हैं वो डोरमेंसी में चले जाते हैं, इनके फ्लावर खिलना बंद हो जाएंगे जैसे जैसे सर्दी बढ़ेगी और इनकी फ्लावरिंग कम होती जाएगी और इनकी पत्तियां भी थोड़ा कम झरने लग जाएगी, कम होती जाएगी, तो फ्लावरिंग इनमें नहीं होगी, कलियां भी कम आएगी, फूल कम हो जाएंगे। तो इस तरीके से धीरे धीरे ये डोरमेंसी में चला जाएगा। तो ये वापस सही जब होगा फरवरी में, तब आप फरवरी में इसकी जो प्लांटिंग है वो कर सकते हैं, अपने गार्डन में इसे ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं आप मिनी Ixora कितना सुंदर बंच है, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा बंच है Ixora का। और ये सारे जब खिलते हैं तो बहुत ही प्यारे लगते हैं, एकदम ऐसा गुलदस्ता टाइप लगता है कि बहुत ही बुके टाइप लग रहा है ये। और मिनी Ixora वाकई में बहुत सुंदर लगता है, बुके टाइप लगता है। और जब इसको बुशी कर देते हैं, इसकी जो कटिंग प्रूनिंग करके इसको जो छोटा रखते हैं, इसकी लंबाई में बढ़ने नहीं देते हैं इसको, तब ये और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। तो आप भी ऐसा लगा सकते हैं, अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और ये काफ़ी सुंदरता बढ़ाते हैं अपने गार्डन की। और ज़्यादा इसके फ्लावर ज़्यादा दिन तक रहते हैं। जैसे गुड़हल वगैरह में तो एक ही दिन रहता है, दो दिन रहता है, उससे ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं रहती है उसकी। लेकिन इसकी जो फ्लावरिंग है, ये एक ऐसा प्लांट है जो कम से कम आपको पंद्रह से बीस दिन तक फ्लावर खिले हुए ही रखेगा और यही फ्लावर आपको देखने को मिलेंगे पंद्रह से बीस दिन तक। इसलिए ये प्लांट बहुत ही अच्छा प्लांट है जो कि बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो इस तरीके से आप इसकी देखभाल कीजिए और इसका ध्यान रखिए। और सारे कलर में आता है, बहुत सारे कलर में आता है। तो मेरे पास ये चार ही कलर थे जो मैंने आपको बता दिए और इसी तरीके से मैं इनकी केयर करती हूँ और यही जानकारी मैंने आपके साथ शेयर करी है। आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और मुझे बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी, फ्लावर्स कैसे लगे सारे।
और अगर आपके पास भी है Ixora तो आप उनकी केयर करिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। जो भी नए फ्रेंड्स हैं वो भी सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसी लगी video. Thank you so much for watching.